तक हम लोगों ने इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ लिया है। तो हमने इस चैप्टर में हमने इस चैप्टर में विलेयता कंप्लीट कर लिया है, हेनरी का नियम कंप्लीट कर लिया है, वाष्प दाब क्या होता है यह भी देख लिया, राउल का नियम भी समझ लिया, आदर्श अनादर्श विलयन भी हमने पढ़ा, अणु संख्यक गुण के अंदर क्वथनांक में उन्नयन, हिमांक में अवनमन और परासरण दाब, इतने टॉपिक इस चैप्टर में हो चुके हैं। और मैं क्लियर कर दूं, मैं क्लियर कर दूं कि हेनरी का नियम और, और राउल के नियम का जो न्यूमेरिकल है वो हम कर चुके हैं। हेनरी का नियम और राउल के नियम के ऊपर जो न्यूमेरिकल दिए हुए हैं ये हमने कर लिया है। आज के क्लास में, आज के क्लास में हम क्वथनांक में उन्नयन, हिमांक में अवनमन और परासरण दाब के जो न्यूमेरिकल हैं आज हम वो देखने वाले हैं। तो न्यूमेरिकल करने से पहले मैं आपको सारे फॉर्मूला याद दिला दूंगा और यह भी याद दिला दूंगा कि फॉर्मूला यूज कैसे करते हैं और किस तरह की कठिनाइयां हमारे सामने आ सकती हैं और उस समय हमें किस तरह से दिमाग लगाना होगा कि किसी प्रश्न में किस तरीके से उसे हल करना है। तो चलिए फिर आज का क्लास शुरू करते हैं बेटा। आज के क्लास में हम न्यूमेरिकल करने वाले हैं और न्यूमेरिकल में शुरुआत करेंगे। न्यूमेरिकल में हम शुरुआत करेंगे किस टॉपिक से बेटा? तो हम न्यूमेरिकल को एक मिनट, हम शुरुआत करेंगे न्यूमेरिकल में अणुसंख्यक धर्म गुण के अंदर क्वथनांक में उन्नयन, हिमांक में अवनमन और परासरण दाब। आज हम इन तीनों के न्यूमेरिकल करेंगे। तो एक एक करके, एक एक करके मैं सारे फॉर्मूला आपको याद दिला देता हूं और यह भी बताता हूं कि न्यूमेरिकल बनाते वक्त किस तरह की चीजों को दिमाग में रखना होता है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बेटा एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट यानी क्वथनांक में उन्नयन। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट यानी क्वथनांक में उन्नयन। पहले आपको फॉर्मूला याद दिला दूं। अच्छा, थोड़ा सा ना अभी दो तीन क्लास जो है गैप हो गया हमारा। एक्चुअली हमारे कोचिंग के जो ऑनर हैं पांडे सर, वो किसी ज़रूरी काम से अभी बाहर चले गए थे चार पाँच दिनों के लिए और मैं खुद आपसे चार पाँच दिन के बाद मिल रहा हूं। तो कुछ क्लासेस पहले हमने ये टॉपिक पढ़ा था, तो एक बार मैं थोड़ा सा इस टॉपिक के बारे में बता देता हूं, फिर न्यूमेरिकल करेंगे बेटा, ठीक है। तो याद है इस टॉपिक में हमने क्या सीखा था? इस टॉपिक में हमने ये सीखा था, इस टॉपिक में हमने दरअसल ये सीखा था कि जब हम ये ग्राफ बनाते थे, एक तरफ वेपर प्रेशर लेते थे और एक तरफ तापमान टेम्परेचर लेते थे, तो हमने इस ग्राफ के माध्यम से यह सीखा था कि, कि जो विलायक होता है यानी कि जो सॉल्वेंट होता है उसके क्वथनांक के मुकाबले जो विलयन होता है यानी जो सॉल्यूशन होता है उसका क्वथनांक ज्यादा होता है। याद है बेटा, इसको हम टी नॉट बी लिखते थे, इसको टी बी लिखते थे और इन दोनों के बीच जो अंतर है इस अंतर को हम डेल टी बी लिखते थे। तो हम ऑलरेडी, ऑलरेडी ये टॉपिक पढ़ चुके हैं। तो इस टॉपिक के माध्यम से हमने ये सीखा था कि विलायक के तुलना में विलयन का क्वथनांक ज्यादा होता है। और हमारा सूत्र क्या था? हमारा सूत्र क्या था? Del T B K B M. आगे बढ़ते हैं, del T B K B M मतलब मोलालिटी। मोलालिटी क्या होता है बेटा? विलेय का द्रव्यमान, विलेय का आणविक द्रव्यमान और विलायक का द्रव्यमान। हमने ये सूत्र ऐसे लिखा था। फिर डेल्टा टीबी को ऐसे भी लिखते हैं हम लोग, TB minus T naught B. लीजिए, मुझे पता है कि आपने इस चैप्टर के सारे क्लास अटेंड किए हैं, फिर भी मैं अपने तरफ से एक बार फॉर्मूला याद दिला देना चाहता हूं। तो मैंने सारे फॉर्मूला आपके बगल में लिख दिए। और याद रखना, आज हम न्यूमेरिकल करेंगे। अब न्यूमेरिकल करने के लिए यह जरूरी है कि आप सारे लेक्चर्स आपने अटेंड किए होंगे, तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपने यह टॉपिक पढ़ा हुआ है। तो चलो आज हम न्यूमेरिकल करेंगे बेटा। तो न्यूमेरिकल कैसे करेंगे, तो असल में होता क्या है, गौर सुनेगा। नियम तो कहता है न्यूमेरिकल बनाने का, न्यूमेरिकल कैसे बनता सुनो। तो बेटा नियम तो कहता है, नियम तो कहता है कि आप पहले सारा फॉर्मूला याद करो। ध्यान सुनना, न्यूमेरिकल बनाते वक्त नियम कहता है कि आप पहले सारा फॉर्मूला याद कर लो, फॉर्मूला में किस किस चीज को क्या कहते हैं ये याद कर लो, उसके बाद प्रश्न को ध्यान से पढ़ो और ये पता लगाओ कि क्या प्रश्न में दिया है और क्या पूछ रहा है। अब बेटा न्यूमेरिकल बहुत सारे बच्चों से नहीं बनता, न्यूमेरिकल बहुत सारे बच्चों से नहीं बनता, कई परेशानियां सामने आती हैं। जैसे कि कई बच्चे कहते हैं कि सर हमको प्रश्न पढ़ के समझ में ही नहीं आ रहा कि प्रश्न में क्या दिया है, क्या पूछ रहा है। कई तरह के बच्चे होते हैं, वो कहते हैं कि सर प्रश्न हमने पढ़ा पर हम समझ ही नहीं पा रहे कि प्रश्न में क्या दिया और क्या पूछ रहा है। कई बच्चे कहते हैं कि सर हम आधा अधूरा समझते हैं पर पूरा क्लियर नहीं हो रहा है, क्योंकि कई प्रश्न एकदम सिंपल लैंग्वेज में होते हैं पर कई प्रश्न की भाषा काफी कठिन होती है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज में होता है। तो मैं आप लोगों को न्यूमेरिकल दो तरीके से कराऊंगा। एक नॉर्मल जो लॉजिकल मेथड होता है, बुकिश मेथड होता है, उस तरीके से, और जिन बच्चों को न्यूमेरिकल बनाने में परेशानी होती है उनके लिए एक दूसरा उपाय भी मैंने आपके सामने जो है आज लेके आने वाला हूं। तो याद रखिए, जो अच्छे बच्चे, जो तेज बच्चे, जो होशियार बच्चे हैं वो तो न्यूमेरिकल कर ही लेते हैं, पर बेटा मैं सारे बच्चों को साथ लेके चल रहा हूं। तो जिन बच्चों को इस टॉपिक में न्यूमेरिकल बनाने में परेशानी होती है उनके लिए क्या समाधान है मैं वो दिखाता हूं। तो फिलहाल अभी हम क्या टॉपिक पढ़ रहे हैं बेटा, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, यानी कि क्वथनांक में उन्नयन। तो चलो अब मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे कैसे प्रश्न हल किए जाते हैं। तो बेटा जब भी आपके सामने कोई प्रश्न आता है तो दो ही चीजें होती हैं, एक कि प्रश्न में क्या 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 दिया है और दूसरा प्रश्न में क्या पूछ रहा है। तो चलो, जब भी किसी प्रश्न में कोई मान दिया रहता है, कोई वैल्यू दिया रहता है, तो कैसे पता चलता है कि क्या चीज का वैल्यू दिया है? गौर सुनना, किसी प्रश्न को पढ़ने के बाद सबसे पहले हमको यह पता लगाना पड़ता है कि उस प्रश्न में जो भी चीजें दी हुई हैं वो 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 क्या है, वो कैसे पता चलता है कि वो क्या चीज का वैल्यू है और क्वेश्चन में क्या पूछा है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूं कैसे पता लगाया जाता है बेटा। तो सुनना, मैं आपको एक सिंपल तरीका समझाता हूं। जब भी आपको क्वेश्चन में पहले पहले यह देखते हैं कि जब भी कोई चीज दिया रहता है, दिया है, तो कैसे पता चलता है कि क्या चीज का मान दिया है। तो गौर से सुनिएगा, गौर सुना बेटा, जब भी किसी प्रश्न में दो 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 द्रव्यमान दिया रहेगा, जब भी किसी प्रश्न में दो द्रव्यमान दिया रहेगा तो समझ जाओ बेटा, जो छोटा वाला द्रव्यमान होगा उसको WB ले लेंगे और बड़े वाले द्रव्यमान को WA। <clears throat> जब भी किसी प्रश्न में दो द्रव्यमान का मान दिया रहेगा तो हमेशा छोटा वाला द्रव्यमान WB होगा, WB होगा और बड़ा वाला द्रव्यमान हमेशा WA होगा, हमेशा। जैसे दो ग्राम पचास ग्राम, अगर प्रश्न में कहीं पर लिखा है दो ग्राम पचास ग्राम तो दो ग्राम WB पचास ग्राम WA। तो हमेशा याद रखना, जब भी दो तापमान दिया रहेगा, सॉरी दो द्रव्यमान दिया रहेगा तो छोटा वाला द्रव्यमान WB और बड़ा वाला द्रव्यमान WA होगा। अच्छा जी, अगर किसी प्रश्न में दो दो तापमान दिया रहेगा, जब भी किसी प्रश्न में दो तापमान दिया रहेगा तो हमेशा छोटा वाला तापमान को टी नॉट बी लेंगे और बड़े वाले तापमान को टी बी लेंगे। जब भी किसी प्रश्न में छोटा सॉरी दो तापमान दिया रहेगा तो हमेशा छोटे वाले तापमान को T naught B, T naught B और बड़े वाले तापमान को टी बी मान के चलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर किसी प्रश्न में, अगर किसी प्रश्न में एक, सिर्फ एक, एक तापमान दिया रहेगा, सिर्फ एक तापमान, तो बेटा समझ लो कि सीधा सीधा वो डेल टीबी का वैल्यू है, समझ जाओ डेल टीबी है। अगर किसी प्रश्न में एक ही तापमान दिया है तो समझ जाना डेल टीबी है। और अगर ध्यान सुनेंगे, अच्छा अब एक ही तापमान का मतलब है, एक बात क्लियर कर दूं कि हमेशा केबी का वैल्यू तो दिया ही रहेगा, एक बात भूलेंगे नहीं, केबी का वैल्यू तो हमेशा प्रश्न में दिया रहेगा, केबी का वैल्यू हमेशा प्रश्न में दिया रहता है। लेकिन अगर लेकिन अगर किसी प्रश्न में केबी का वैल्यू नहीं दिया रहेगा, मान लो किसी प्रश्न में केबी का मान नहीं दिया रहेगा, तो बेटा उसको 0.52 केल्विन लेके चलना। जब भी किसी प्रश्न में केबी का मान नहीं दिया रहेगा तो उसको 0.52 केल्विन लेके चलना। दरअसल ये जो वैल्यू होता है ना, ये होता है बेटा फॉर वाटर, जल के लिए। तो जब भी किसी प्रश्न में आपका विलायक जल हुआ, जल हुआ तो समझ जाना केबी का मान 0.52 केल्विन ही होगा। पर कभी-कभी किसी-किसी प्रश्न में केबी का मान नहीं दिया रहता, तो जब भी किसी प्रश्न में केबी का मान नहीं दिया रहेगा, अपने आप उसे 0.52 लेके बनाना आपका बन जाएगा। चलो, तो अभी मैंने आपको बताया कि क्या दिया है। अभी मैंने आपको बताया कि किसी प्रश्न में जब भी कोई चीज दिया रहता है तो कैसे पता चलता है कि क्या चीज दिया है, तो ये सब आपको दिमाग में रखना है बेटा। अच्छा, अब देखते हैं, अब देखते हैं कि जब भी किसी प्रश्न में पूछता है तो क्या पूछ रहा है कैसे पता चलता है, क्या पूछ रहा है कैसे पता चलता है। तो जब भी किसी प्रश्न में कुछ पूछेगा, कुछ, कुछ पूछता है तो कैसे पता चलता है कि क्या पूछ रहा है, ध्यान सुनना बेटा। तो अगर किसी प्रश्न में बोलेगा कि कि भार निकालो, भार या फिर द्रव्यमान निकालो, द्रव्यमान या फिर मात्रा निकालो, तो जब भी किसी प्रश्न में पूछेगा कि, कि भार निकालो या द्रव्यमान निकालो या मात्रा निकालो, तो समझ जाओ आपको, आपको डब्ल्यू बी ही पता करना है। जब भी किसी प्रश्न में बोलेगा भार निकालो, द्रव्यमान निकालो या मात्रा निकालो, समझ जाना आपको डब्ल्यू बी ज्ञात करने बोल रहा है, डब्ल्यू बी ज्ञात करने बोल रहा है। अच्छा, अगर किसी प्रश्न में, अगर किसी प्रश्न में बोलेगा कि तापमान या, या <clears throat> क्वथनांक, क्वथनांक ज्ञात करो, अगर किसी प्रश्न में बोलेगा तापमान ज्ञात करो या क्वथनांक ज्ञात करो, तो समझ जाना बेटा, समझ जाना कि तुमको टीबी ज्ञात करने बोल रहा है, टीबी ज्ञात करने बोल रहा है। हमेशा याद रखना। एक बात क्लियर कर दूँ, जब भी किसी प्रश्न में बोलेगा ना द्रव्यमान ज्ञात करो, तो डब्ल्यू बी ही ज्ञात करना, हमेशा याद रखना डब्ल्यू बी ही ज्ञात करेंगे, कभी भी डब्ल्यू ए ज्ञात करने को नहीं आता, कभी भी डब्ल्यू ए ज्ञात करने को नहीं आता। और जब भी बोलेगा तापमान ज्ञात करो तो आपको टीबी ज्ञात करना है, कभी भी टी नॉट भी ज्ञात करने को नहीं आता, कभी भी टी नॉट भी ज्ञात करने को नहीं आता। तो मैंने कहा डब्ल्यू ए ज्ञात करने को नहीं आता, टी नॉट बी ज्ञात करने को नहीं आता। तो आप मुझे बताओगे इन दोनों में समान क्या है, क्या कॉमन बात है कि टी नॉट बी कभी ज्ञात करने को नहीं आता, डब्ल्यू ए कभी ज्ञात करने को नहीं आता। दोनों में क्या समान बात है, जल्दी बताइए मेरे को, दोनों में क्या समान है? हाँ जी, क्या समान बात है? विलायक है, विलायक है, एकदम सही बात बेटा, एकदम सही बात। ये विलायक का तापमान है, ये विलायक का द्रव्यमान है। तो क्या समझे, कभी भी किसी भी क्वेश्चन में विलायक का कभी भी कुछ नहीं पूछता, कभी भी विलायक का तापमान नहीं पूछेगा, कभी भी विलायक का द्रव्यमान नहीं पूछेगा। तो क्या समझे, जब भी बोलेगा द्रव्यमान निकालो तो फिर वो विलय का ही होगा, जब भी बोलेगा तापमान निकालो तो फिर विलयन का ही होगा, कभी भी विलायक का नहीं पूछता। आगे बढ़ते हैं, अब किसी प्रश्न में बोलेगा, अब किसी प्रश्न में बोलेगा कि चलो अणुभार निकालो, या फिर एक मिनट, अगर बोलेगा क्वथनांक में उन्नयन निकालो, तो बेटा उन्नयन निकालने बोलेगा तो फिर सबको पता है क्या निकालना है। उन्नयन निकालने बोलेगा मतलब आपको डेल्टा टीबी ज्ञात करना है। उन्नयन निकालने बोलेगा तो डेल्टा टीबी ज्ञात करेंगे, तो सिंपल था। अब अगर किसी प्रश्न में बोलेगा अणुभार निकालो, अणु भार निकालो, यह भी बहुत आसान है, फिर समझ जाओ क्या निकालने बोल रहा है आपको, एमबी निकालने बोल रहा है। तो चलिए, अगर आप प्रश्न पढ़ के समझ जाते हो कि क्या पूछा है और क्या दिया है तो फिर बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर किसी बच्चे को न्यूमेरिकल बनाने में परेशानी होती है तो बस आप ये सूत्र याद कर लो, इतना बस याद कर लो बेटा, कुछ भी क्वेश्चन आए आप फटाक से बना लोगे, कुछ भी क्वेश्चन आए आप फटाक से बना लोगे। तो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं क्वेश्चन आपको बताता हूं बेटा कैसे करते हैं। ओके ओके, अब एक और बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं जिसमें कई, कई बच्चे जो है ना फंस जाते हैं, क्या है बेटा वो बात, तो सुनना। हमारा, हमारा सूत्र क्या था, डेल टीबी के बी एम। अब आपके प्रश्न में, आपके प्रश्न में केबी का मान तो दिया ही रहेगा, पर केबी का मान अक्सर केल्विन में देता है बेटा, केबी का मान केल्विन में दिया रहता है, लेकिन डेल्टा टीबी का मान केल्विन में भी देता है और कभी-कभी डिग्री सेल्सियस में भी देता है। गौर से सुनिएगा, केबी का मान हमेशा केल्विन में देगा, केबी का मान हमेशा केल्विन में देगा, लेकिन डेल्टा टीबी का मान केल्विन में भी दिया होता है, कभी-कभी डिग्री सेल्सियस में भी दिया होता है। तो कंफ्यूज नहीं होंगे, डेल टीबी डेल टीबी जो है वो चाहे केल्विन में दिया हो चाहे डिग्री सेल्सियस में दिया हो, बेटा ये बराबर ही होगा। अक्सर बच्चे पूछते हैं कि सर केबी केल्विन में दिया है और डेल टीबी डिग्री सेल्सियस में, तो क्या हमें डिग्री सेल्सियस को चेंज करना पड़ेगा? क्या डिग्री सेल्सियस को केल्विन में लाना पड़ेगा? नहीं नहीं, क्योंकि डेल टीबी चाहे केल्विन में हो या डिग्री सेल्सियस में, मीनिंग सेम होता है, उसका मतलब सेम होता है। क्यों मतलब सेम होता है, चलो वो भी आपको बता देता हूं बेटा। असल में डेल टीबी क्या है? TB minus T naught B. अब तुम मुझे ये बताओ कि अगर प्रश्न में इसका मान केल्विन में दिया है, केल्विन में, लेकिन इसका मान डिग्री सेल्सियस में है और इसका मान भी डिग्री सेल्सियस में है, और तुम सोच रहे हो कि ये तो केल्विन में है और ये डिग्री सेल्सियस में, तो क्यों ना मैं इसको भी केल्विन बना दूं? तो तुम बताओ बेटा, ये डिफरेंस है, ये डिफरेंस है, यहां माइनस साइन है, ये डिफरेंस है। तो अगर तुम इन दोनों को माइनस करोगे तो जो भी मान आएगा, ध्यान में रखना, अगर इन दोनों को माइनस करोगे तो एक मान आएगा जो कि डिग्री सेल्सियस में आएगा। लेकिन <clears throat> अगर तुम इसको केल्विन में चेंज करोगे, अच्छा बेटा डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कैसे चेंज करते हैं? प्लस 273। तो तुम बताओ इसमें अगर 273 प्लस करोगे और केल्विन बना दोगे, इसको मैं, इसको भी अगर आप <coughs> 273 प्लस करोगे और केल्विन बनाओगे तो बेटा इसमें भी आपने 273 प्लस किया, इसमें भी 273 प्लस करोगे और उसके बाद माइनस करोगे तो आंसर तो उतना ही आएगा, आंसर उतना ही आएगा। तो जबरदस्ती का केल्विन में बदलने की क्या आवश्यकता है? तो मैं ये कहना चाहता हूं कि डेल टीबी चाहे केल्विन में दिया हो या डिग्री सेल्सियस में, उसका मतलब सेम होता है। तो प्लीज कई बच्चे परेशान होते हैं कि सर ये जो है केल्विन में दिया है और ये जो है डिग्री सेल्सियस में, तो क्या इसको चेंज करना पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। ये डिग्री सेल्सियस में हो चाहे केल्विन में, मीनिंग इसका सेम होता है। तो बेटा यही छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको न्यूमेरिकल बनाते वक्त दिमाग में रखना होता है। तो चलिए फिर क्वेश्चन बनाते हैं और देखते हैं कि मैंने जो चीज आपको बताया ये किस हद तक <clears throat> हमारे लिए कारगर है। तो ये लीजिए, पहला प्रश्न आपके सामने आ गया, पहला प्रश्न आपके सामने आ गया। अब उसी लॉजिक से हम इस क्वेश्चन को बनाते हैं बेटा। तो <clears throat> हमारा प्रश्न, हमारा जो सूत्र है वो क्या है बेटा, गौर सुनेंगे। सबसे पहली बात, चीजों को समझो। ये बताओ इस प्रश्न में केबी का मान दिया है, अच्छी बात है। तो इस प्रश्न में केबी का मान दिया है 0.52 केल्विन। चलो आगे बढ़ते हैं। अब, अब देखो यहां 18 ग्राम लिखा है और यहां 1000 ग्राम। बेटा एक किलो मतलब क्या होता है? 1000 ग्राम। तो बेटा ये 18 ग्राम है। गौर सुनना, एक तरफ 18 ग्राम लिखा है और एक तरफ एक केजी यानी कि 1000 ग्राम लिखा है। तो याद है मैंने कुछ देर पहले आपको क्या बताया था कि जब भी प्रश्न में दो द्रव्यमान दिया रहेगा तो छोटा वाला द्रव्यमान हमेशा WB होता है और बड़ा वाला द्रव्यमान हमेशा WA होता है। ये मैंने अभी अभी आपको कुछ देर पहले बताया है। उसके बाद, उसके बाद इस पूरे प्रश्न में <coughs> इस पूरे प्रश्न में यहां देखो दाब दिया है, दाब, तो बेटा दाब का कोई प्रयोग नहीं है। कई बच्चे दिमाग लगाते हैं कि यह दाब दिया है, अब दाब का क्या करूं? अरे क्या करोगे, तुम्हारे सूत्र में, तुम्हारे सूत्र में कहीं पर भी दाब का प्रयोग है क्या? ये बताओ, इस सूत्र में कहीं पर भी दाब है क्या? नहीं है। तो बेटा अगर किसी प्रश्न में दाब दिया है तो बस वो दिया है, कोई काम का नहीं है, क्योंकि आपके सूत्र में कहीं पर भी प्रेशर यूज तो हो ही नहीं रहा है ना, तो कहां टेंशन लेने का। तो, तो, तो यहां पर इस प्रश्न में देखो दाब लिखा है, तो दाब लिखा बस है, वो उपयोग कहीं पर नहीं होगा। तो चलो अब देखते हैं, अब प्रश्न में क्या पूछा है। <coughs> प्रश्न में पूछा है बेटा, <coughs> ये देखो क्या पूछा है, क्वथनांक। सुनना ध्यान से, इस क्वेश्चन में पूछ रहा है, इस क्वेश्चन में पूछ रहा है बेटा क्वथनांक। और याद है मैंने कहा था कि जब भी किसी प्रश्न में, जब भी किसी प्रश्न में क्वथनांक पूछे, क्वथनांक पूछे तो समझ जाना क्या निकालना है, जल्दी बताओ। अभी बताया हूं, जब भी क्वथनांक पूछेगा तो क्या निकालेंगे, याद है मैंने बताया था, जब भी बोलेगा कि, अ, क्वथनांक निकालो, क्वथनांक निकालो, तो जब भी प्रश्न में क्वथनांक निकालने बोलेगा तो टीबी ही निकालते हैं, टीबी ही निकालते हैं। तो ठीक है फिर, तो ठीक है फिर अब मैं समझ गया कि इस प्रश्न में क्वथनांक निकालने बोल रहा है, मतलब टीबी निकालने बोल रहा है। बस चलिए फॉर्मूला एक बार आपके सामने लिख देता हूं बेटा, TB T naught B K B weight of solute thousand molecular weight of solute weight of solvent. अच्छा जी, तो मैं समझ गया इन सभी डेटा को देख के कि टीबी निकालना है मुझे, टीबी निकालना है मुझे। अब, अब आगे बढ़ते हैं, केबी का मान कितना दिया है, केबी का मान दिया है बेटा 0.52, डब्ल्यूबी कितना दिया है, डब्ल्यूबी दिया है 18 ग्राम। आगे बढ़ते हैं, डब्ल्यूए कितना दिया है बेटा 1000 ग्राम। और ये क्या है, विलेय का अणुभार। तो आपका विलेय क्या है, ग्लूकोज, और ग्लूकोज का अणुभार कितना होता है आपको पता ही होगा बेटा 180। अब यहां क्या पुटअप करूं, यहां क्या पुटअप करूं, तो बेटा टी नॉट भी क्या होता है, टी नॉट भी क्या होता है, विलायक का क्वथनांक, विलायक का क्वथनांक। और आपका विलायक क्या है, विलायक है जल, विलायक क्या है, जल। और जल का क्वथनांक कितना होता है बेटा, 100 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 373 केल्विन। बस ये पूरा हल करना है, आंसर आपके सामने आ जाएगा। तो याद रखना ये जो डेटा आपको सिखाया गया है इसके मदद से आप किसी भी क्वेश्चन को हल कर सकते हो बेटा। तो स्क्रीनशॉट लीजिए और क्वेश्चन बनाएंगे हम लोग।
<coughs> स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला प्रश्न बनाएंगे हम लोग, जो लॉजिक आपको बताया गया उसी के माध्यम से बनाएंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो बेटा मैंने अभी जो आपको, एक मिनट ना, इसको हटा देते हैं, ये भी, ये भी, हाँ, तो ये जो मैं आपको लॉजिक बताया था ना, इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब इसी लॉजिक के माध्यम से मैं सारे क्वेश्चन आपको बना के दिखाऊंगा, ठीक है। चलो अगले प्रश्न के तरफ चलते हैं। इस प्रश्न को देखो बेटा, इस प्रश्न को जरा गौर से देखिए। सबसे पहले क्या क्या दिया है, क्या क्या पूछ रहा है, समझ लेते हैं। तो इस प्रश्न में सबसे पहले बोला है कि आ, <clears throat> लिखा है, ये तो प्रश्न है ना, हाँ यहां से स्टार्ट हुआ है। बेंजीन का क्वथनांक, बेंजीन का क्वथनांक दिया है, उसका द्रव्यमान दिया है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, एक और द्रव्यमान दिया है, एक और तापमान दिया है, एक और तापमान दिया है और केबी का मान दिया है। तो बेटा याद है मैंने क्या बताया था, जब भी दो द्रव्यमान दिया रहता है तो छोटा वाला द्रव्यमान क्या होता है, डब्ल्यू बी, और बड़ा वाला द्रव्यमान क्या होता है, डब्ल्यू ए, है ना। और देखो दो तापमान दिया, एक ये वाला तापमान और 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 कहा, एक एक ये तापमान और एक ये तापमान, दो तापमान दिया है। जब दो तापमान दिया रहता तो मैं क्या बताया था, छोटे वाले तापमान को टी नॉट भी लेंगे, तो उसमें छोटा वाला तापमान कौन सा है बेटा, ये ऊपर वाला, वो छोटा है 353.23, और बड़ा वाला तापमान टीबी लेना है। मैंने बताया था ना, दो तापमान रहेगा तो छोटा वाला टी नॉट भी होता है और बड़ा वाला टीबी होता है। एक बार याद दिला दूं, एक बार याद दिला दूं, मैंने बोला था ना जब भी दो तापमान दिया रहेगा, दो तापमान, तो छोटा वाला टी नॉट बी और बड़ा वाला हमेशा टीबी होता है। तो ठीक है, ठीक है, तो बड़ा वाला टीबी कितना है बेटा, 354.11 केल्विन, और केबी का मान तो दिया ही रहता है, कितना दिया है, 2.53 केल्विन। और क्या निकालने बोल रहा है, बोला है मोलर द्रव्यमान। मोलर द्रव्यमान किसको बोलते हैं बेटा, मोलर द्रव्यमान एमबी आपको निकालना है, है ना। बस सब चीज मैंने आपको बता दिया। चलो सूत्र लिख लेते हैं बेटा, TB minus T naught B K B weight of solute into thousand molecular weight of solute into weight of solvent. चलिए सारे वैल्यू पुट अप करते हैं फटाफट। टीबी कितना दिया है, टीबी दिया है बेटा three fifty four point one one. T naught B क्या दिया है जी, three fifty three point two three. KB का मान कितना दिया है, two point five three. W B का मान कितना दिया है, one point eight zero.
डब्ल्यू ए का मान कितना दिया है, डब्ल्यू ए का मान कितना दिया है बेटा, नब्बे, नब्बे। और आपको क्या निकालना है, और आपको निकालना है बेटा एम बी का मान। तो देखिए कितना लंबा चौड़ा क्वेश्चन है ये, कितना लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, पर अगर आपने ये तरीका सीख लिया कि जब भी कोई चीज दिया रहता है तो कैसे पता चलता है कि क्या दिया है और क्या पूछ रहा है, तो अगर आपने ये लॉजिक पूरा दिमाग में बिठा लिया कि इसको अगर आपने दिमाग में बिठा लिया, कुछ भी क्वेश्चन है आप बना लेंगे। चलिए तो फिर इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, हल करोगे तो एमबी का मान इतना ही आएगा जो यहां पर दिया है। प्लीज कॉपी करेंगे या स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके, आगे बढ़े। ओके <coughs> अब और देखते हैं बेटा, और देखते हैं। तो ये तो हो गया क्वथनांक से संबंधित प्रश्न। अब एक काम करते हैं, हिमांक, हिमांक से संबंधित अगर प्रश्न आया तो क्या करेंगे, हिमांक से संबंधित प्रश्न आया तो क्या करेंगे। तो अब मैं आपको दिखाता हूं बेटा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, हिमांक में अवनमन, हिमांक में अवनमन से अगर प्रश्न आया तो क्या करेंगे। तो एक बार सूत्र याद दिला दूं, सूत्र आपको पहले ही पढ़ाया जा चुका है। क्या सूत्र था बेटा, इस बार डेल टी एफ हो जाएगा, del T F K F M, del T F K F M मतलब molality weight of solute into thousand, molecular weight of solute into weight of solvent, और T naught F, sorry T del T F, del T F क्या होता है बेटा, T naught F minus T F. मैं ये लेके चल रहा हूं ना कि आप लोगों ने ये चैप्टर जो है शुरू से पढ़ा हुआ है, आपने क्वथनांक में उन्नयन, हिमांक में अवनमन, ये सब आपने पढ़ लिया है, ये मैंने आपको पढ़ा दिया है। लीजिए मैंने सारे फॉर्मूला आपके सामने लिख दिया। अब चलो इसके प्रश्न बनाते वक्त कैसे कैसे बातों पर ध्यान रखना है, तो बेटा लगभग लगभग सेम है, लगभग सेम है कि अगर दो द्रव्यमान दिया होगा, दिया होगा तो फिर छोटे वाले द्रव्यमान को WB और बड़े वाले द्रव्यमान को WA लेंगे। यहां भी सेम नियम है। अगर दो तापमान दिया होगा तो फिर इस बार, इस बार छोटा तापमान होगा बेटा टीएफ और बड़ा तापमान होगा टी, ये बस उल्टा हो गया, ये बस उल्टा हो जाता है, ये बस उल्टा हो जाएगा अभी, ठीक है। और अगर, और अगर किसी प्रश्न में सिर्फ एक ही तापमान दिया है, एक ही तापमान, तो समझ जाओ कि आपको क्या चीज का वैल्यू दिया है, डेल टीएफ का। तो लीजिए ये मैंने आपको बता दिया। बाकी अगर किसी प्रश्न में बोलेगा कि मात्रा या द्रव्यमान या भार ज्ञात करो, तो फिर वही लॉजिक है, समझ जाओ बेटा आपको डब्ल्यू बी का मान ज्ञात करने बोल रहा है। अगर किसी प्रश्न में बोलेगा तापमान या, या हिमांक ज्ञात करो, तो समझ जाओ बेटा आपको क्या ज्ञात करने बोल रहा है, तो फिर समझ जाओ आपको टीएफ ज्ञात करने बोल रहा है, समझ जाओ आपको टीएफ ज्ञात करने बोल रहा है। और अगर बोलेगा कि <clears throat> अवनमन ज्ञात करो, अवनमन ज्ञात करो, तो फिर सिंपल सी बात है, आप समझ ही गए होंगे क्या ज्ञात करना है आपको, डेल टीएफ ज्ञात करना है। और अगर बोलेगा अणुभार ज्ञात करो, अणुभार ज्ञात करो, तो ये भी आप समझ गए होंगे एमबी ज्ञात करना है। तो लीजिए सब कुछ सेम है लगभग, बस ये थोड़ा सा उल्टा हो गया, ये बस उल्टा हो गया। तो अब हिमांक में अवनमन से संबंधित कोई भी प्रश्न आए इसको बस याद रखो, सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। बनाएंगे अभी, पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए प्लीज। ओके, तो चलिए कुछ प्रश्न बना लेते हैं बेटा इसके आधार पर। हम्म, हाँ, ये प्रश्न देखो, लीजिए आपके सामने एक प्रश्न आ चुका है, बना के देखते हैं इस प्रश्न को उसी बेसिस पे जो मैंने आपको लॉजिक बताया। तो कैसे बनाएंगे बेटा, देखो जरा, इस प्रश्न में लिखा है एक ग्राम, एक ग्राम और लिखा है पचास ग्राम। तो आपको तो पता है छोटा वाला द्रव्यमान एक ग्राम है और बड़ा वाला द्रव्यमान पचास ग्राम है। तो मैं आपको सिखा चुका हूं कि छोटा जो द्रव्यमान होता है वो डब्ल्यू बी होता है और बड़ा वाला द्रव्यमान डब्ल्यू ए होता है। आगे बढ़ते हैं, अब और क्या लिखा है इसमें, इस प्रश्न में लिखा हुआ है कि बेंजीन के घोलने पर बेंजीन का हिमांक बिंदु कम हो गया। ये देखो यह तापमान दिया है बेटा। अब, अब नोटिस करो इस प्रश्न में एक ही तापमान दिया है, एक ही तापमान दिया है, एक ही तापमान दिया है। तो मैंने क्या बताया था, जब एक ही तापमान हो, याद है मैंने अभी भी क्या बोला था, अगर प्रश्न में एक ही तापमान हो, एक ही, एक ही तापमान हो, तो फिर वो समझ जाओ कि डेल टी एफ का वैल्यू है। तो बेटा ये एक ही तापमान दिया है, ये देखो एक ही तापमान दिया है, तो फिर वो डेल टी एफ का वैल्यू था 0.40 केल्विन। अब कई बच्चे बोलते हैं कई बच्चे बड़े कलाकार होते हैं, वो लोग क्या सोचते हैं, सर ये भी तो तापमान है, तो फिर ऐसे में तो दो तापमान हो गया। तो अरे भाई ये के एफ का मान है, ये के एफ का मान है, तो मैं बोलता हूं ना एक तापमान दिया रहेगा तो के एफ को छोड़कर, के एफ तो दिया ही रहेगा, तो बेटा के एफ को छोड़कर अगर दो तापमान दिया है तो फिर वो है टी नॉट एफ और है वो टी एफ। और अगर, और अगर के एफ को छोड़कर, के एफ को छोड़कर अगर एक तापमान दिया है तो बेटा वो टी नॉट एफ है। तो फिर ये मत समझ लेना कि सर दो दो तापमान है, के एफ तो दिया ही रहेगा, के एफ को छोड़ के अगर एक ही तापमान दिया है तो फिर वो डेल टी एफ का वैल्यू है। तो लीजिए मैंने सारा चीज आपके सामने लिख दिया है, अब तो बड़ा सरल हो गया बेटा पहचानना कि कौन क्या चीज है और क्या निकालने बोला है। वैसे मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान मतलब क्या होता है, एमबी का मान आपको ज्ञात करना है। चलिए फॉर्मूला आपके सामने लिख देता हूं, del T F K F W B into thousand M B W A. चलो सारे वैल्यू पुट करें तो डेल टी एफ कितना दिया है बेटा, 0.42, के एफ का मान कितना दिया है, के एफ का मान कितना दिया है 5.12, डब्ल्यू बी 1 ग्राम, डब्ल्यू ए कहाँ है, हाँ डब्ल्यू ए बेटा वो 50 है ना, सॉरी 50, हाँ डब्ल्यू ए 50 ग्राम, और आपको क्या निकालना है, अणुभार यानी कि एम बी का मान ज्ञात करना है। तो बस जो लॉजिक आपको बताया गया था, अगर आपने ये लॉजिक याद कर लिया, यकीन मानिए कोई भी प्रश्न आया आप बना लेंगे बेटा। चलो फिर आ, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। लिख लिए, स्क्रीनशॉट ले लिए इसका, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, और एक काम करो बेटा, ये प्रश्न आप मुझे बना के दिखाओ, एक बार ट्राई करो। जो लॉजिक मैंने आपको सिखाया है उसके आधार पर ये प्रश्न आप मुझे बना करके बताओ। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको बना लेंगे, बिल्कुल बना सकते हैं। चलो ट्राई करो तो बेटा एक बार, जो जो लॉजिक मैंने अभी आपको बताया उसी के बेसिस पे आपको बताना है ये, ये कैसे बनेगा। ट्राई करो चलो एक बार बेटा। इस चैप्टर का वन शॉट जैसे ही चैप्टर कंप्लीट होगा आपको दे दिया जाएगा। चलो ट्राई करो।
80 ग्राम जल में 0.52 ग्राम ग्लूकोज को घोला गया है। ट्राई करिए, ट्राई करिए। राजकुमार चौहान, हो गया बेटा, वेरी गुड। और कोई जिसने बनाया हो ये? मनीष, रोहित, शाबाश बेटा, हो गया। कृष्णा, वेरी गुड। ठीक, तो चलिए, तो जो तरीका आपको समझाया गया उसके बेसिस पर मुझे लगता है अब आप कोई भी प्रश्न आपके सामने आएगा उसको आप बना लेंगे। अब चलते हैं तीसरे, तीसरे अणुसंख्यक गुण की तरफ। क्या था बेटा वो? परासरण दाब। पिछले क्लास में ही हम लोगों ने परासरण दाब पढ़ा था। चलिए अब उसके न्यूमेरिकल कैसे बनाते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो परासरण दाब पे आधारित ये प्रश्न है बेटा, इसके स्क्रीनशॉट ले लो, आप लोग घर में बना लेना इसको। इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लो, इसको घर में बना लेंगे आप लोग। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप घर में बना लेंगे। और ये अणुभार, ओके, ये आ गया हमारा परासरण दाब पर आधारित प्रश्न। चलो ठीक है, तो अब परासरण दाब के जो क्वेश्चंस होते हैं उसको कैसे बनाते हैं और परासरण दाब के प्रश्न बनाते वक्त किन बातों का ध्यान रखा जाता है, चलिए मैं आपको दिखाता हूं बेटा। तो गौर से सुनेगा, गौर से सुनेगा। पहले तो जो परासरण दाब था, जो परासरण दाब था जिसको हम और क्या बोलते थे बेटा, ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर। तो बेटा परासरण दाब का क्या सूत्र मैंने आपको बताया था? तो परासरण दाब ज्ञात करने का सूत्र होता है pi equal to C R T या फिर pi equal to W B R T M B और वी। आमतौर पर ये वाला जो प्रश्न है, सॉरी ये वाला जो सूत्र है यही ज्यादा यूज होता है, ये जो सूत्र है यही ज्यादा यूज होता है। अब चलो बेटा सूत्र तो तुम याद कर लोगे, अब मैं आपको दिखाता हूं सूत्र याद करने के बावजूद, थ्योरी को अच्छे से पढ़ने के बावजूद हमको और भी बहुत सारी छोटी-छोटी बातें मालूम होनी चाहिए, तभी आप प्रश्न बना पाओगे, अच्छे से बना पाओगे, सारे प्रश्न बना पाओगे। तो आप सूत्र तो छोटा सा है, आप याद कर ही लोगे, लेकिन इसमें किस तरह की परेशानियां आती है वो आपको दिखाता हूं। तो सबसे पहली बात तो ये, इस प्रश्न में आर लिखा है बेटा, आर, आर लिखा है, तो आर होता है गैस स्थिरांक, गैस स्थिरांक, इसका मान होता है 0.0821 लीटर एटीएम पर केल्विन। अब जरा गौर से सुनो, इस चैप्टर में जो इकाई परिवर्तन है वो एकदम जरूरी नहीं है, यह नहीं था। इस चैप्टर में शुरू से हम लोगों ने कई प्रश्न बनाए, <coughs> लेकिन इकाई परिवर्तन यानी कि यूनिट कन्वर्जन बहुत जरूरी नहीं था। आपने देखा होगा हम लोगों ने किसके किसके न्यूमेरिकल बना लिए हैं बेटा, <coughs> सॉरी, हेनरी का नियम उसका न्यूमेरिकल बनाया, राउल का नियम उसका न्यूमेरिकल बनाया, अभी हिमांक का और क्वथनांक का। अभी तक जो इकाई परिवर्तन है वो एकदम अनिवार्य नहीं था, लेकिन इस टॉपिक में <coughs> इस टॉपिक में यूनिट कन्वर्जन एकदम अनिवार्य है। गौर से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। आपको पता है जब भी किसी सूत्र में आर लग जाता है, गौर से सुनना, जब भी किसी सूत्र में आर लग जाता है तो आर कहता है कि मैं जब जब किसी सूत्र में मिलूंगा, गौर सुनना, आर कहता है मैं जब जब किसी सूत्र में आपको मिलूंगा तब तब कुछ भी हो जाए आयतन, आयतन आपको लीटर में ही लेना पड़ेगा। कुछ भी हो जाए आयतन आपको लीटर में ही लेना पड़ेगा। दाब, दाब आपको कुछ भी हो जाए एटीएम में ही लेना पड़ेगा। और ताप, ताप आपको कुछ भी हो जाए केल्विन में ही लेना पड़ेगा। जबकि अभी तक जितने भी न्यूमेरिकल बनाए उनमें इकाई परिवर्तन एकदम अनिवार्य नहीं था, लेकिन इस टॉपिक में, इस टॉपिक में क्योंकि आर का उपयोग हो रहा है तो बेटा हमेशा याद रखना जब भी किसी प्रश्न में या किसी सूत्र में आर लग जाता है, आर, आर, तो फिर उसमें इकाई परिवर्तन एकदम अनिवार्य हो जाता है। तो आर कह रहा है, आर कह रहा है कि जब जब मैं किसी फॉर्मूला में लग जाता हूं तो आयतन हमेशा लीटर में ही लोगे, दाब हमेशा एटीएम में ही लोगे और ताप हमेशा केल्विन में ही लेना पड़ेगा। अब आप मुझे बताइए इकाई परिवर्तन आपको आता है ना? चलो एक बार मैं अपने तरफ से आपको बता देता हूं। पहले बात करते हैं बेटा आयतन की।
आयतन की। <clears throat> तो अगर हम बात करें आयतन की, तो बेटा अगर आपका आयतन एमएल में दिया है और उसको आपको लीटर में लाना है, क्योंकि याद ना लीटर में ही लेना है आपको, लीटर में ही लेना है आपको। लेकिन अगर आयतन एमएल में दिया है, एमएल में, तो क्या करोगे, उस एमएल वाले मान के साथ हजार का गुणा कर दोगे तो एमएल लीटर बन जाता है। ये बात आपको ही पता होगा, एमएल लीटर बन जाएगा अगर आप एमएल के साथ आ, हजार का भागित दे देंगे, भागित दे देंगे। और अब मैं आपको एक बात बता दूं, अगर किसी प्रश्न में, अगर किसी प्रश्न में, अगर किसी प्रश्न में आ, सेंटीमीटर क्यूब लिखा है तो बेटा परेशान मत होना, वो एमएल ही होता है। अगर किसी प्रश्न में सेंटीमीटर क्यूब लिखा है तो समझ जाना वो एमएल ही होता है। और अगर किसी प्रश्न में डेसीमीटर क्यूब लिखा है, अगर किसी प्रश्न में <clears throat> डेसीमीटर, एक मिनट, अगर किसी प्रश्न में, अगर <clears throat> किसी प्रश्न में डेसीमीटर क्यूब लिखा है तो कंफ्यूज मत होना बेटा, वो लीटर ही होता है। तो अगर किसी प्रश्न में सेंटीमीटर क्यूब लिखा हुआ आया तो उसको एमएल मान लेना और एमएल को लीटर में चेंज कर लेना, ठीक है। अब ये तो हो गया आयतन। अब बात करते हैं बेटा दाब की, दाब की, ये आयतन। तो अगर मैंने कहा, मैंने कहा कि हमेशा दाब का मान एटीएम में ही होना चाहिए, एटीएम में ही होना चाहिए। लेकिन अगर किसी प्रश्न में, अगर किसी प्रश्न में दाब का मान एमएम में दिया है, एमएम में, और आपको उसको एटीएम में लाना है, तो बेटा अगर आपका दाब एमएम में दिया है, उसको एटीएम में लाना है, तो फिर समझ जाओ आपको एमएम वाले मान के साथ 760 डिवाइड करना पड़ेगा। तो जब भी आपके प्रश्न में दाब का मान एमएम में दिया रहेगा पर लाना उसको एटीएम में है, तो एमएम वाले मान के साथ 760 का भाग दे देना तो एटीएम बन जाएगा। अच्छा, अब आप कंफ्यूज मत होना, कभी-कभी किसी किसी प्रश्न में टॉर लिखा रहता है, टॉर, तो बेटा घबराएंगे नहीं, टॉर मतलब एमएम ही होता है। अगर किसी प्रश्न में टॉर लिखा है तो टॉर मतलब एमएम होता है। और अगर किसी क्वेश्चन में बार लिखा है, बार, तो भी कंफ्यूज नहीं होंगे, बार और एटीएम सेम होता है, बार और एटीएम सेम होता है। बस इतना याद रखना कि एमएम या टॉर लिखा है तो उसको बार या एटीएम में चेंज कर लेंगे। कैसे करेंगे? भागित 760। और अगर <clears throat> और अगर ताप की बात करें, और अगर ताप की बात करें तो बेटा ताप की अगर हम बात करते हैं तो अगर तापमान डिग्री सेल्सियस में दिया है और आपको उसे केल्विन में बदलना है, अगर तापमान डिग्री सेल्सियस में है और केल्विन बदलना है तो बेटा डिग्री सेल्सियस के साथ 273 जोड़ दोगे, ऐड करो तो केल्विन बन जाएगा। तो ये लीजिए, मैंने आपको जो यूनिट कन्वर्जन है, <coughs> जो इकाई परिवर्तन है, वो मैंने आपको बता दिया। तो इस टॉपिक में न्यूमेरिकल तभी बनता है जब आपको ये यूनिट कन्वर्जन पता हो। चलो पहले कॉपी कर लीजिए इसका, फिर हम प्रश्न बनाएंगे बेटा। <coughs> सॉरी, ओके, अब इतना पता होने के बावजूद, ये सब पता होने के बावजूद और भी कुछ कुछ बातें आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि यहां सुना बेटा, अगर किसी प्रश्न में, <clears throat> अगर किसी प्रश्न में ऐसा लिखा हुआ है दो परसेंट ग्लूकोज विलयन, तो अगर किसी प्रश्न में लिखा है दो परसेंट ग्लूकोज विलयन, तो इसका अर्थ होता है बेटा, इसका अर्थ होता है कि दो ग्राम ग्लूकोज उपस्थित है हंड्रेड एम एल विलयन में। ये मैं क्यों बता रहा हूं, ऐसे कई प्रश्न होते हैं जिसमें ऐसा लिखा हुआ मिलता है। तो जब भी किसी प्रश्न में ऐसा लिखा हुआ आएगा कि दो परसेंट ग्लूकोज, इसका मतलब है दो ग्राम ग्लूकोज, दो ग्राम ग्लूकोज सौ एम एल विलयन में उपस्थित है, इसका मतलब ये समझ लेना। तो बेटा इसका फायदा क्या मिला आपको, तो दो ग्राम ग्लूकोज यानी कि डब्ल्यू बी का मान हो गया, और हंड्रेड एम एल मतलब ये वी का मान हो गया। वी का मान मतलब, वी का मान मतलब समझ गए ना, ये, ये वी, वी विलयन का आयतन, आयतन, आयतन। तो जब भी, <clears throat> जब भी परसेंट में कोई भी चीज अगर परसेंट में दिया रहेगा <clears throat> तो फिर समझ जाना जितना परसेंट बोलेगा उतना डब्ल्यू बी का मान ले लेंगे। और ये आयतन है, भूलेंगे नहीं, आयतन एम एल में है, लीटर में चेंज कर लेना क्योंकि लीटर में चेंज करना पड़ेगा। तो ये हो गया एक लॉजिक। इसके अलावा एक लॉजिक और सुनो, अगर किसी क्वेश्चन में लिखा है, अगर किसी क्वेश्चन में लिखा है कि टू सॉल्यूशंस आर आइसोटोनिक, अब ये आइसोटोनिक को क्या बोलते हैं, एक मिनट रुको बेटा, आइसोटोनिक समपरा, मैं थोड़ा भूल गया हिंदी में, बस एक मिनट सहयोग कीजिएगा। इसको बोलते हैं बेटा समपरासरी विलयन, समपरासरी विलयन, ओके, समपरासरी विलयन। तो आइसोटोनिक का मतलब होता है समपरासरी विलयन। तो अब सुनो, अगर किसी प्रश्न में ऐसा लिखा हुआ है कि दो विलयन आइसोटोनिक है, यानी कि दो विलयन समपरासरी हैं, तो इसका मतलब यह होता है कि आपके पास दो विलयन है और दोनों का, दोनों का परासरण दाब का मान एक ही है। जब भी किसी प्रश्न में ऐसा लिखा हुआ आएगा कि दो विलयन समपरासरी हैं, मतलब समझ जाना दोनों विलयन का परासरण दाब का मान एक ही है। तो ये कुछ छोटी-छोटी बातें हैं, याद रखना, ये सब पुस्तक में लिखा हुआ नहीं मिलता बेटा। ये जो बता रहा हूं, ये जो बता रहा हूं, ये सब आपको अलग से पुस्तक में लिखा हुआ नहीं मिलेगा, ये सब आपको पता होना चाहिए तभी आप न्यूमेरिकल बना पाओगे। चलो इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर प्रश्न बना के बताऊंगा बेटा मैं आपको। <coughs>